जब तक Pakistan है Islamic terrorism will not end.
Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Hg defence में। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस करें।
तो इस
देखिए, ये सब, हर बात जो आप कह रहे हैं सही है।
जी।
मैं मेरा मैं मुझे जो समझ में आता है कि ये पूरी थिंकिंग की इंप्लीमेंटेशन ऑन द ग्राउंड क्या होगी। ये जंग यूरोप, वेस्ट और अमेरिका में लड़ी जा रही है, क्योंकि जब तक Pakistan है, पाकिस्तानियों की मक्कारी को इंडियन की विजडम बीट नहीं कर सकती।
ठीक है।
मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि जो लोग जबरदस्ती उठा के हिंदुस्तान के बाजू काट के शाई शाई करते हुए एक शराबी कबाबी सुअर का गोश्त खाने वाले गोल्फर को अमरीका बरतानिया के एजेंट को रूलर बनाते हैं, जो कभी रहा नहीं वहां, जो पहला प्राइम मिनिस्टर चुनते हैं जो कभी Pakistan में रहा ही नहीं और Pakistan की कोई जबान नहीं बोलता था, उसे प्राइम मिनिस्टर बना लिया। तो ये मक्कारी जो है, ये तो अभी तक आप किसी Pakistan से कहिए, बोले आप तो मुल्क दुश्मन हैं। अरे भैया, मुल्क दुश्मन तो वो है, वो जो लियाकत अली खान और मोहम्मद अली जिन्ना थे पहले, उन पे करो। जब तक ये टू नेशन थ्योरी, जब तक हिंदुस्तान के मुसलमान अपने आप को हिंदुस्तानी समझने से कासिर रहेंगे, और कैसे? मैं एक ही, जितने जफर हैं सारे विजय हो जाएं। देखिए, कोई एक या एक विजय दिखा दीजिए मुझे पूरे हिंदुस्तान में, मीनिंग तो एक ही है दोनों का, जफर या विजय का। इससे तो सूरज और शम्स का भी होता है।
जी।
शमसुद्दीन आपको हर गली में दस मिल जाएंगे, सूरज नाम का आपको कुछ रिक्शे वाला ही मिलेगा। चांद बाबू गरीब आदमी का नाम होता है, वरना आफ्ताब उसका नाम होता। So we are forcibly trying to become what we are not. हम हिंदुस्तानी हैं सारे मुसलमान, बनना चाहते हैं हम तुर्क। सही है, ये इंडिया का इनर प्रॉब्लम है। इंडिया का एक्सटर्नल प्रॉब्लम ये है कि उसके जो पढ़े लिखे लोग हैं वो अल्ट्रा राइट हो जाते हैं, वो ब्लैक लाइव्स मैटर के अगेंस्ट खड़े हुए कि काले तो ऐसे ही होते हैं, इनके नेबरहुड गंदे होते हैं। पूरी दुनिया में ब्लैक लाइव्स मैटर के लिए लोग खड़े हुए, सिवाय क्या कहूं,
सर वो तो चलिए अब ऐसा ही रहेगा। इंडिया के जो
पाकिस्तानियों ने कब्जा कर लिया ये मिसिसागा के अंदर, ये सारे जाके ये बुत क्यों तोड़ रहे अमेरिका में? बुतों को तोड़ना हमारा फर्ज है, इस्लामी फर्ज है ना।
तो अब कुछ समझ किसी को नहीं आ रहा कि ये बुद्ध नाम पाकिस्तान में जो कश्मीर का भी लीडर वो बन गया मुसलमान, बुत शिकन।
जी जी।
बुत शिकन कौन होता? ये बुत शिकनी हो रही नहीं हो रही अमेरिका में? कोई देख रहा है उसे कि ये कैसे हो रहा है? कि आज अगर वॉशिंगटन का स्टैचू गिरा रहे हैं और गांधी के स्टैचू को कह रहे हैं बड़ा रेसिस्ट था,
हाँ, वेंडलाइज किया।
इंडियन कह रहे हैं हाँ हाँ रेसिस्ट तो था। अरे यार, खुदा वास्ते है भी तो डिफेंड तो करो। तुम नहीं गांधी को डिफेंड करोगे तो कौन करेगा? अब खुद आप गांधी को गाली देने लग जाएं, अरे भाई बुरा लगता है तो घर की बात है, अंदर रखो। <laughs> रिश्तेदार हमारे महात्मा थे। People are unwilling to come out and defend him. If you are unwilling to defend the most respected man uh, in international politics, उसकी आपको कौन इज्जत देगा फिर?
सर चलिए, ये तो बात तय है कि जो भारत के जो इंटरनल इश्यूज हैं जिनकी तरफ आपने इशारा किया वो भी अभी
मैं मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे हिंदुस्तान का दर्द है। मेरे लिए मैं अभी मैंने लोगों से बात की कि चलते हैं ऑनेस्ट टू गॉड फ्रंट पे
जी।
टिकट कटाते हैं, चलते हैं, वहीं जाके लद्दाख में बैठेंगे, बोले किन्ने किन्ने। <laughs> But there has to be at least a million people. वो बारह बच्चे आपने देखे जो फ्रंट मार्च करते हुए जा रहे थे, दस दस साल के, उन वैसा जज्बा क्यों नहीं है पढ़े लिखे लोगों में?
जी जी ठीक है, इंटरनल इश्यूज भी हैं। अब जो ग्राउंड रियलिटी है, जो एक्सटर्नल इश्यूज हैं उसमें दो तरह का एक्सट्रीम लेफ्ट का और एक्सट्रीम राइट के दोनों के लोग हैं।
हाँ हाँ हम्म
ये ये रियलिटीज़ तो हैं, ये तो रातों रात नहीं हल होने वाली, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सब जानते हैं।
जी जी, कोशिश करनी चाहिए।
In the given circumstances, in the given circumstances चीन को भारत ब्लॉक कर रहा है और मज़ीद किस तरह ब्लॉक हो सकेगा, किस तरह ये मसला हल होगा जो आप अपने कॉलम में भी बयान करते हैं।
yes, मैं अगर होता दिल्ली में और मेरी एडवाइस को सुनता तो मैं अब तक पाकिस्तान को as a terrorist state declare कर देता। दूसरी चीज, मैं वो बंदरों का नाच जो होता है वाघा पे, मैं बंद करता और वहां जू खोल देता, बोले जिसको तमाशा देखना है आके देखे, हमारे फौजी ये बंदर का नाच नहीं करेंगे। Okay, close, shut down the border, no trade with Pakistan. इसमें कोई क्या ऐसी साइंस है जो मैं समझा नहीं पा रहा हूं? वो आपके जम्मू कश्मीर स्टेट के अंदर रोज भेज रहे हैं टेररिस्ट इन्फिल्ट्रेट करके, वो टेररिस्ट फिर धमकियां दे रहे हैं किसको। आपने आज आ, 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 आरती टिकू का ट्वीट देखा होगा कि कश्मीरी पंडित या कश्मीरी हिंदुओं के जो उनको ये एतराज़ है आ, ये टेररिस्ट को कि आप औरत होते हुए क्यों बोल रही हैं। ये सबसे बड़ी इशू है हमारे इस्लाम फैलाने वालों का कि ये औरत कहां से आ गई बीच में। Pakistan has to be identified as state sponsor of terrorism. देखिए, जब आप बंबई पे अटैक बर्दाश्त कर लें दस दिन के लिए, तो आप तो शह दे रहे हैं ना दुश्मन को कि वो आपके शहर पे अटैक हो रहा है और आपने रिस्पॉन्ड नहीं किया।
तो अब पाकिस्तान ने इल्ज़ाम लगाया है इंडिया पर कि कराची स्टॉक एक्सचेंज पर किया है इंडिया ने अटैक।
जी, अगर इंडिया ने किया है तो फिर वो जो सलमान बलोच की मां और बहन को आज अरेस्ट किया है कराची से, वो कि इंडिया से अरेस्ट किया, ठीक है, हम मान लेते हैं, आप कराची को इंडिया का हिस्सा मान लें, हम खुश हैं। आज ही अरेस्ट हुआ है ना। आप उन बच्चों के जिन्होंने अपनी जान दी है अपने मुल्क के लिए, उनको पता था अब ये भगत सिंह वाली हरकत है, मरना है, वो गए, मर गए। अब उनकी बीबियां, माओ, बाप सबको अरेस्ट करके फौज लेके जा रही ना, बाकी दुनिया तो चुप बैठी है। तो ये ये क्यों कर रही है कि उनको पता है कि जब तक ग्वादर में इंडिया के पास, चीन के पास न्यूक्लियर सबमरीन्स हैं, वो दुनिया का तेल रोक सकती जब चाहे। चाबहार में इंडिया कुछ भी कर ले, ईरान का भी कब दिमाग फिरता ही किसी को आइडिया नहीं है, कौन सा आयतुल्लाह कब चरस पी के क्या कर ले, कोई प्रिडिक्शन नहीं है। इनका चीन से ईरान से क्या कनेक्शन था कि वुहान के बाद सबसे बड़े केसेस तेहरान में आए। ये कोई एनालाइज नहीं कर पा रहा है कि ये फिजिकल कनेक्शन क्या था, इस पे भी तो कोई गौर करे ना। I have seen no report कि व्हाट वाज द मिस्ट्री कि चीन के अंदर कोरोना वायरस फैल गया, पाकिस्तान नहीं आए, इंडिया उस वक्त नहीं आया, कहीं नहीं आया, ईरान शरीफ में आ गया, दस हजार आदमी वहां मर गए। That means there must be physical contact between some mullahs in in Iran and some communists in China. So unless India, and it can, I think it will do, you have to neutralize the, the role of Pakistan in those affairs. देखिए, सब कोई तंग आ गया, अरब वर्ल्ड में से कोई पाकिस्तान से बात नहीं करना चाहता, क्योंकि ये बन गए तुर्कों के गुलाम। और टर्किश, अब क्या बताएं सर, ये वो लोग हैं टर्की के अंदर जो हिटलर को प्रेज करते थे। जब तक पाकिस्तान है, Islamic terrorism will not end.